Hello students, आप सभी लोगों का राणा chemistry classes में बहुत बहुत स्वागत है। लेक्चर टू के बाद आज लेक्चर थ्री लेके आए हैं। इसमें बात करेंगे लेक्चर थ्री में significance of de Broglie concept. अब बात आती है कि d Broglie concept का सिग्निफिकेंस क्या है। नील बोर के बारे में आपने सुना होगा। नील बोर ने कहा था कि जो इलेक्ट्रॉन होता है, जो इलेक्ट्रॉन जब किसी सेल में या ऑर्बिट में घूमता है तो उसका जो एंगुलर मोमेंटम है वो angular momentum h upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल होता है। यानी जो बोहर कॉन्सेप्ट था, बोहर कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग जब इलेक्ट्रॉन किसी ऑर्बिट या सेल में मूव करता है तो उसका एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, एच अपान टू पाई का क्या होता है, इंटीग्रल मल्टीपल होता है। यहाँ पर एन क्या है, यहाँ पर एन नंबर्स हैं वन टू थ्री फोर, या नंबर्स ना कह के हम ये कहेंगे कि ये न्यूक्लियस है, ये पहली ऑर्बिट है, ये दूसरी ऑर्बिट है, ये तीसरी ऑर्बिट है। मान लो कि आपको पहली ऑर्बिट का एंगुलर मोमेंटम निकालना है इलेक्ट्रॉन का, तो हो जाएगा एम बी आर बराबर one h upon two pi. अगर आपको दूसरे सेल का निकालना है तो एम बी आर बराबर यहाँ पर क्या रख दो, टू रख दो, तो हो जाएगा two h upon two pi. तीसरे का निकालना है तो एम बी आर बराबर three h upon two pi. तो यहाँ पर ये जो आपका वन टू थ्री ये नंबर्स हैं, ये सिंपल आपके इंटीजर्स हैं, ये क्या आपके सिंपल इंटीजर्स हैं। तो उसने कहा था कि एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, एच अपान टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होगा, यानी उसकी कुछ फिक्स वैल्यू होंगी one h upon two pi, two h upon two pi, three h upon two pi, four h upon two pi, इसके अलावा इस इसके अलावा और कोई वैल्यू नहीं हो सकती। क्लियर। इस ये केवल एक थ्योरेटिकल डाटा बोहर ने दिया था, इसका कोई मैथमेटिकल डेरिवेशन या इसका प्रूफमेंट बोहर ने नहीं दिया था। डी ब्रॉय ने इस चीज को मैथमेटिकली प्रूफ किया और बाकायदा कॉन्सेप्ट समझाया कि एम बी आर बराबर n h upon two pi ये वैल्यू होती कैसे है। तो उस चीज को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। क्लियर। यहाँ पे एक अंग्रेजी में थोड़ा सा स्टेटमेंट मैंने लिखा है कि this postulates can be derived with the help of de Broglie कहो या de Broglie concept of wave nature of electron. यानी इस कॉन्सेप्ट को अगर आपको प्रूव करना है तो इस कॉन्सेप्ट को हम किसकी हेल्प से प्रूव करेंगे, d Broglie concept की हेल्प से इसको हम प्रूव करेंगे। कब, जब हमने इलेक्ट्रॉन को क्या माना, वेव माना। अब जरा समझते हैं। आपने इंटर की फिजिक्स में एक चैप्टर पढ़ा होगा इंटरफेरेंस, जिसको कहते हैं व्यतिकरण। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, व्यतिकरण। अब वहां पर व्यतिकरण में आपने पढ़ा होगा कि ये व्यतिकरण दो प्रकार का होता है, एक संपोषी व्यतिकरण और एक विनाशी व्यतिकरण। ओके, इसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और इसको कहते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। कहने का अर्थ यह है कि जैसे ये जो एक वेव होती है, अगर इसी के ऊपर एक दूसरी वेव चले तीसरी वेव चले, चौथी वेव चले, पांचवी वेव चले, तो इसको कहते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। अगर ऐसा हो जाए कि इस वेव को कोई दूसरी वेव, कोई दूसरी वेव क्या करे, कट कर दे, दूसरी वेव क्या कर दे, कट कर दे, तो ये आपकी क्या है, ये पहली वेव है और इसी के ऊपर क्या है, दूसरी वेव, तीसरी वेव, यानी कुल मिला के इसी वेव के ऊपर लगातार श्रृंग के ऊपर श्रृंग आए और गर्त के ऊपर गर्त आए, तो इसे कहते हैं संपोषी, that is constructive. अगर ऐसा हो जाए कि ये वेव है और इसी के ऊपर दूसरी वेव ऐसा ना पड़े, वो कोई मान लो ऐसे आ जाए, तीसरी वेव वो ऐसे आ जाए, यानी कुल मिला के कैंसिल कर दे, तो उसको क्या कहते हैं, विनाशी, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर थोड़ा अप्लाई, पूरा अप्लाई होगा, थोड़ा नहीं पूरा आपका इंटरफेरेंस का कॉन्सेप्ट यहाँ पर अप्लाई होगा। तो देखिएगा, आपने माना है, डी ब्रोगली ने कहा है कि इलेक्ट्रॉन में वेव नेचर होता है, पार्टिकल भी होता है और वेव होता है। अब इस स्टेटमेंट, यानी ये जो नील बोर ने थ्योरेटिकली समझाया था, थ्योरेटिकल दिया, अब इसको डी ब्रॉय ने कैसे मैथमेटिकली इसको प्रूव किया है, वो विद कॉन्सेप्ट यहाँ पर हम लोग इसको देखेंगे। देखिए, जैसे आप यहाँ पर ये जो फिगर्स देख रहे हैं कोई ऐसे ही नहीं है, इनका भी एक अपना सिग्निफिकेंस है, वो बहुत अच्छे से समझना आप लोग। देखिएगा, जैसे ये न्यूक्लियस है, क्लियर, और इलेक्ट्रॉन कैसा है, इलेक्ट्रॉन वेव की तरह चल रहा है। जैसे मान लो कि ये आपकी पहली वेव, फिर ये आपकी दूसरी वेव, फिर ये आपकी तीसरी वेव और फिर ये आपकी चौथी वेव। देखिए यहां से यहां तक पहली वेव, फिर ये आपकी दूसरी वेव, फिर ये आपकी तीसरी वेव और फिर आपकी ये चौथी वेव। अब यहीं से ये आपकी पांचवी, ये आपकी छठवीं और ये आपकी सातवीं और फिर आपकी ये आठवीं, फिर ऐसे ही वेव, यानी कुल मिला के वेव के ऊपर वेव चलती रहे, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, कंस्ट्रक्टिव। क्लियर, क्या कहेंगे इसको, कंस्ट्रक्टिव, या इसको कहते हैं मर्जिंग, यानी एक वेव दूसरे में मर्ज हो गई, समझ में आ रहा, कैंसिल नहीं हुई। तो यहां पर देखिएगा कि यहां से चलना स्टार्ट किया और ये आपकी पहली वेव, फिर ये ऐसे चलते गए, ये आपकी दूसरी वेव और फिर ये आपकी तीसरी वेव। तो टोटल कितनी यहाँ पर वेव अलाउ हुई, तीन। इसे मैंने लिख दिया मर्जिंग वेव या कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, अर्थात ये आपका वेव फेज कहलाएगा। कहानी समझ में आ रही ना। दूसरी चीज, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आप काउंट करोगे तो यहाँ पर ये आपकी पहली वेव, यहाँ से ये दूसरी वेव, फिर ये आपकी तीसरी, फिर ये चौथी, फिर ये पांचवी। तो यहाँ पर टोटल कितनी वेव हैं? टोटल एक चक्कर में पांच आपकी। तो यहाँ अलाउड कितना हो गया? पांच। मैंने लिखा मर्जिंग वेव्स या कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। कहने का अर्थ है कि अगर यहाँ पर पांचवी खत्म हो रही, फिर इसी के ऊपर छठी वेव चलेगी, फिर सातवीं पर, यानी एक दूसरे में मर्ज हो रही हैं। कहानी समझ में आ रही? तो ये सब आपके किस में जाएंगे? वेव फेज में जाएंगे। पूरी मेरी बात हो जाने दीजिए, उसके बाद आप लोग फिर कमेंट करिएगा। इसके बाद इसको देखते हैं, यहाँ पर अगर आप यहाँ से चलें तो ये आपकी पहली वेव, ये आपकी दूसरी वेव, ये आपकी तीसरी, ये चौथी वेव, पांचवी वेव, छठवीं, सातवीं और ये आठवीं। तो यहाँ पर कितनी वेव एक पूरे चक्कर में चली? आठ। तो अलाउड कितनी हो गई? आठ हो गई वेव फेज में। मर्जिंग वेव या कंस्ट्रक्टिव। कंस्ट्रक्टिव जब ही लगेगा जब क्या होगी, एक वेव दूसरी वेव में मर्ज होगी। समझ में आ रहा है ना? अब बात आ रही है कि जो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का या क्रॉसिंग वेव, वो देखिएगा क्या है। जैसे यहां पर मैं समझा रहा हूं, फिर बाद में उसको देख लेंगे मेन फिगर में। ये आपकी न्यूक्लियस है। अब देखिए, जैसे मान लो कि यहां से एक वेव चली, ये पहली वेव, फिर ये आपकी दूसरी वेव, फिर ये आपकी तीसरी वेव, फिर ये आपकी चौथी वेव, ये आपकी पांचवी वेव। अब देखिए, अब जब आएगी, अब ये कहाँ जा रही है, कैंसिल कर दी, पांचवी हो गई, फिर ये कैसी हो गई, छठवीं। जबकि होना क्या चाहिए था, इसी के ऊपर। जैसे ये देखिए, यहाँ पर जब चले थे ये पूरा तीन, और फिर ये क्या आ रहा था चार, और ये पांच। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा, यहाँ पर ये आप चले और यहाँ पर ये, इसके बाद यहाँ पर बात खत्म हुई। अब जैसे आप ऐसे चलोगे तो क्या होगा, ये पहली वाली वेव को क्या करेगा, कैंसिल करेगा। इसलिए इसको क्या कह दिया गया, क्रॉसिंग वेव, अर्थात एक दूसरे को ये क्रॉस कर रही, कैंसिल कर रही, that is destructive interference, जिसको हिंदी में कहते हैं विनाशी व्यतिकरण। अर्थात अब ये क्या हो गया, आउट ऑफ फेज हो गया। सर इससे समझ में क्या आया, वो चीज हम आपको बता रहे हैं कि ये क्यों मैंने ऐसे बनाया, उसके लिए आप आगे देखिएगा। <coughs> देखिएगा, मैंने लिखा है कि ये न्यूक्लियस है। अब देखिए यहां से वेव चली, ये पहली वेव, ये दूसरी वेव, ये तीसरी वेव, ये चौथी वेव, और ये सॉरी नहीं कैंसिल हो गया, ये भी क्या हो गई आपकी, ये भी आपका डिस्ट्रक्टिव हो गया। कंस्ट्रक्टिव मुझे मुझे बनानी, कंस्ट्रक्टिव का अर्थ है, देखिएगा इसी को यहाँ पे देख लेते हैं ये कंस्ट्रक्टिव का। अब देखिए इसको, सॉरी कंस्ट्रक्टिव को देख लेते हैं यहाँ पे, देखिए ये वाला, यहाँ पे इसको ये वाला देखो, बड़ा वाला फिगर, ये टोटल आपके क्या है, यहाँ से चले, ये आपका ये पूरा एक और ये दो और ये तीन, ये चार और ये पाँच। फिर क्या होगा, ये पांच एक चक्कर में चले हैं, यानी ये पांच वेव आई हैं एक चक्कर में, यानी पूरा एक चक्कर ऐसे चला तो कितनी वेव उसको प्राप्त हुई, पांच। और एक चक्कर हमको मालूम है किसके बराबर होता है, परिधि टू पाई are के बराबर, यानी एक चक्कर किसके बराबर होता है, टू पाई are. और कितने चक्कर चले, पांच। फिर ऐसे ही कितने, छः सात आठ नौ दस, कितने ऐसे चले। और एक चीज ध्यान रखना, ये जो चक्कर चल रहे हैं एक्चुअल में ये है क्या, ये पांच लैम्डा कहो, इसको टू पाई are बराबर फाइव लैम्डा। ऐसे आप कितने चक्कर चलेंगे, अगर मान लो कि वेव के ऊपर वेव पड़ रही है तो ऐसी कितनी, हजारों लाखों, तो ऐसे हम लाखों ना कह के हम क्या कह देंगे, एन लैम्डा। तो टू पाई are बराबर हो जाएगा एन लैम्डा। अब देखिए यहां पर लिखा है कि यदि सर्कुलर ऑर्बिट की यदि सर्कुलर ऑर्बिट की सरकमफेरेंस वेवलेंथ के होल नंबर के मल्टीपल है तो इलेक्ट्रॉन वेव फेज में होगा, और यदि होल नंबर के मल्टीपल नहीं है तो इलेक्ट्रॉन वेव फेज में नहीं होगा। मेरी बात समझिए, ये टू पाई are क्या है, उसकी परिधि है, क्या है उसकी परिधि, बराबर एन लैम्डा। अब यहाँ पर क्या है, एन, एन है कोई भी आपका नंबर, जैसे वन टू थ्री, यानी कुल मिला के वो क्वांटाइज्ड नंबर होगा, कोई वो फ्रैक्शन में नहीं होगा। तो टू पाई are बराबर एन लैम्डा। अब हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ से आर निकाल लेंगे, सॉरी are नहीं, यहाँ पर एम बी आर को एक तरफ कर लेंगे और कितना आ जाएगा, N H upon two pi, समझ में आ रहा है ना, यानी एम बी आर को अलग कर लिया और एन एच के नीचे क्या लिया, टू पाई। अब जरा देखिएगा, ये जो स्टेटमेंट प्रूफ हुआ है, ये जो स्टेटमेंट प्रूफ हुआ है एम बी आर बराबर N H upon two pi, ये वाला स्टेटमेंट, ये नील बोर ने केवल इसको थ्योरेटिकल दिया था, इसका मैथमेटिकल डेरिवेशन नहीं किया। लेकिन डी ब्रॉय ने, डी ब्रोंगली ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन को वेव मानकर इस चीज को मैथमेटिकली प्रूव किया। इसलिए डी ब्रोंगली इक्वेशन का बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस माना जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस माना जाता है कि नील बोर ने जो थ्योरेटिकल दिया था डाटा कि angular momentum N H upon two pi के बराबर होता है, डी ब्रॉय ने उसको मैथमेटिकल प्रूफ किया। ओके, तो मैंने लिख दिया एंगुलर मोमेंटम। इस चीज ध्यान रखना, ये स्टेटमेंट किसका है, बोहर पॉस्टुलेट्स की है। ये कॉन्सेप्ट काय का है, ये कॉन्सेप्ट बोहर पॉस्टुलेट्स है। मैंने यहाँ लिखा है कि यह किसी भी सर्कुलर ऑर्बिट के लिए एंगुलर मोमेंटम का क्वांटाइजेशन है, कि अगर किसी भी इलेक्ट्रॉन को सर्कुलर ऑर्बिट में घूमना है तो उसको ये कंडीशन फॉलो करनी पड़ेगी, अर्थात M B R one H upon two pi पहली सेल के लिए, अगर दूसरी सेल में है तो two H upon two pi, तीसरी में three H upon two pi, यानी वो क्वांटाइज्ड नंबर होगा, कोई फ्रैक्शन की बात नहीं करेंगे। क्लियर। इसके बाद दूसरा सिग्निफिकेंस क्या है डी ब्रॉय का, वो जरा समझते हैं। डी ब्रॉय का दूसरा स्टेटमेंट ये है कि जैसे लैम्डा बराबर एच अपान एम बी या एच अपान पी होता है, इनको अगर हम रिलेट करेंगे दूसरे से तो लैम्डा व्युत्क्रमानुपाती वन अपान एम, लैम्डा व्युत्क्रमानुपाती वन अपान we. इसका अर्थ ये हुआ कि अगर कहीं पर एम ज़्यादा है तो लैम्डा कम होगा, अगर एम कम है तो लैम्डा ज़्यादा है। हमें मालूम है कि अगर वेव नेचर लाना है तो लैम्डा ज़्यादा होना चाहिए। तो वही लिखा कि किसी मूविंग पार्टिकल की वेवलेंथ उसके मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। रिलेशन यहाँ रिलेट किया ना, इसका अर्थ क्या हुआ कि मूविंग पार्टिकल का अगर मास ज़्यादा है तो उसकी वेवलेंथ कम होती है, अगर मूविंग पार्टिकल का मास कम है तो उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होगी। क्लियर, ये आपका दूसरा सिग्निफिकेंस हो गया। अब तीसरा सिग्निफिकेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही तीसरा सिग्निफिकेंस आगे आप एक लॉन्ग पढ़ेंगे, उस लॉन्ग क्वेश्चन को मैं यहाँ पर बोले दे रहा हूँ, वहाँ पर एक लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ेंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उस वो लॉन्ग क्वेश्चन आपका है wave mechanical theory of electron, derive de Broglie equation and verify its experimentally. ये लॉन्ग क्वेश्चन है। वहां पर ये जो आपका तीसरा पॉइंट है डी ब्रोगली का जो सिग्निफिकेंस, ये वहां पर ज्यों का त्यों काम करेगा, पूरा कॉपी ऐसा मान लीजिए। तो इसको हम करने जा रहे हैं मूविंग इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ व काइनेटिक एनर्जी में संबंध। देखिए क्या है, आप लोगों को मालूम है कि जब कोई इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो इलेक्ट्रॉन के पास मास होगा और जब मूव करेगा तो उसके पास वेलोसिटी भी होगी। तो काइनेटिक एनर्जी या मूविंग इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो क्या निकल के आएगा, के बराबर one upon two m v square. समझ में आ रहा ना। डी ब्रॉय इक्वेशन क्या होती है, लैम्डा बराबर एच अपान एम बी होती है। क्लियर। यहाँ से अगर हम v को निकालना चाहें तो b बराबर क्या हो जाएगा, b को भेज दो लैम्डा के पास, लैम्डा को b के पास, तो सीधे b बराबर हो जाएगा h अपान m lambda. अब इस b की वैल्यू यहाँ पर रख दो समीकरण वन में b की जगह पर, अगर इसको b square कर लो, यहाँ पे आगे अगर लिख लो b square, तो क्या आ जाएगा, h square upon m square lambda square आ जाएगा। अब ये समीकरण वन में पुट कर दीजिए तो वैल्यू आ जाएगी के बराबर one upon two m h square upon m square lambda square, square से m cancel हो जाएगा, हो गया कैंसिल, क्या बचेगा, के बराबर h square upon two m lambda square. इस लैम्डा स्क्वायर को के की जगह भेज दो, यानी कुल मिला के लैम्डा की वैल्यू निकालनी है, तो लैम्डा स्क्वायर बराबर आ जाएगा h square upon two m k। यहाँ से लैम्डा निकाल लो तो लैम्डा बराबर अंडर रूट आ जाएगा, क्योंकि रूट के अंदर एच स्क्वायर है तो एच बाहर आ जाएगा, तो फ्रेश जो वैल्यू आएगी वो आएगी एच बराबर लैम्डा बराबर h upon under root two m k। कहानी समझ में आ रही ना। तो ओवरऑल ये एक रिजल्ट आपको मिल गया लैम्डा बराबर। तो डी ब्रोगली इक्वेशन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एक तो आपका एच अपान पी तो होता ही, उसको आगे हमने और एक्सटेंड किया और उसका एक रूप बनाया तो लैम्डा बराबर h upon under root two m k। यहाँ तक तो कहानी आपके समझ में आ गई होगी। अब आगे हम लोग क्या करते हैं, <clears throat> हम मान के चलते हैं कि अगर अगर इलेक्ट्रॉन को बी वोल्टेज से एक्सेलरेट कर दिया जाए, मेरी बात को जरा समझने का प्रयास करिएगा कि जब इलेक्ट्रॉन को जब किसी इलेक्ट्रॉन को हम लोग क्या करते हैं, जब किसी इलेक्ट्रॉन को बी वोल्ट से एक्सेलरेट करा देते हैं तो इलेक्ट्रॉन चलने लगेगा। ऐसी कंडीशन में उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाती है, ऐसी कंडीशन में उसकी काइनेटिक एनर्जी होती है E V. ध्यान रखना, फिजिक्स हो chemistry हो, कभी भी किसी इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट किया जाए वोल्टेज से तो इन that condition, उस कंडीशन में उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, के बराबर ई वी। कहानी समझ आ रही ना? तो वही यहाँ पर बोल रहा हूँ कि काइनेटिक एनर्जी के बराबर ई वी, या अगर ई ना लिखो, कुछ किताबों में ई नहीं यूज किया गया तो वहां पर आपका क्यू वी हो जाएगा। तो काइनेटिक एनर्जी क्यू वी, यहाँ के की जगह क्या रख देंगे, ई वी या क्यू वी। तो अब क्या बन जाएगा वेवलेंथ का फार्मूला, लैम्डा बराबर h upon under root two m E V. अब हम लोग क्या करेंगे, इसको कैलकुलेट करेंगे, इसमें वैल्यू रखेंगे। देखिएगा हमने क्या किया, हमें मालूम है कि इलेक्ट्रॉन को ही हम दौड़ा रहे हैं, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का चार्ज सबको मालूम है, ई से लिख लो या क्यू से लिख लो, कितना होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। Electron का mass nine point one into ten की power minus thirty one K G, और एच की वैल्यू ये होती। ये सारी वैल्यू जब यहाँ पर पुट करेंगे तो आपकी एक वैल्यू जो फाइनल वेवलेंथ निकल के आएगी वो लैम्डा बराबर आ जाएगा twelve point two six two seven भी हो सकता है, <coughs> टू सिक्स भी हो सकता है। तो लैम्डा बराबर twelve point two seven upon under root B angstrom. Okay, यहाँ पर वी क्या है, सिंपल पोटेंशियल एनर्जी कहो या बी क्या कहो, वोल्टेज कहो। ओके, इसके बाद जो हम लोग अगले जो नेक्स्ट लेक्चर में या इस नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे एक लॉन्ग क्वेश्चन की। वो लॉन्ग क्वेश्चन मैं आपको बता दे रहा हूँ जो आपको लेक्चर फोर्थ में पढ़ने को मिलेगा। वो लॉन्ग क्वेश्चन आपका मैंने अभी बोला भी था, कुछ लोगों ने नोट भी कर लिया होगा, जिन्होंने नोट नहीं किया है तो वो नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों को पढ़ने को मिलेगा। वो क्वेश्चन ये है कि wave mechanical theory of electron, और उसी में डी ब्रॉगली इक्वेशन को भी मेंशन करेंगे, और फिर क्या करेंगे उस चीज़ को कैसे डेविसन और जर्मन ने उसका एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन किया था, उसकी हम बात लेक्चर फोर्थ में करेंगे। Thank you for watching.